ईदगाह पाठ मुंशी प्रेमचंद जी के द्वारा लिखी हुई एक बहुत ही सुंदर कहानी है, जिसमें मुस्लिम त्यौहार ईद को मनाने का उत्साह गांव के सभी लोगों पर झलकता हुआ दिखाया गया है, जो चाहे अमीर हो या गरीब हो, निम्न वर्ग के लोग हों या अमीर वर्ग के लोग हों। इस गांव में पूरे तीस दिन के रोज़ों के बाद ईद के त्यौहार की खुशियां मनाई जा रही हैं। सभी के घरों में चहल पहल है। सभी को ईदगाह जाने की बहुत जल्दी है, इसलिए सभी अपना अपना काम निपटा करके ईदगाह जाने को तैयार हो जाते हैं। इनमें ईदगाह जाने के लिए सबसे खुश तो बच्चे हैं, क्योंकि उन्हें पूरा मेला जो घूमना है। यहीं पर एक छोटा लड़का हामिद, जो कि केवल पाँच या छः साल का है, अपनी दादी के साथ अकेला रहता है, क्योंकि बचपन में ही उसके माता-पिता उसे छोड़ करके चल बसे थे। हामिद के पिता की मृत्यु हैजा बीमारी के कारण हुई थी, लेकिन हामिद को यह नहीं बताया गया। उसे अब भी यही लगता है कि उसके पिता आएंगे और उसके लिए ढेर सारे खिलौने और नई-नई चीज़ें भी लाएंगे। उसकी दादी अमीना घर की स्थिति को भली भांति जानती थी और उसे इस बात का फिक्र है कि इस बार इतने कम पैसे में ईद का त्यौहार कैसे मनाया जाएगा। लेकिन फिर भी वह हामिद को मात्र तीन पैसे दे करके मेले जाने को बोलती है। गांव के सभी बड़े बूढ़े बच्चे ईदगाह पहुंचते हैं और ईद की नमाज पढ़ने के बाद एक दूसरे के गले मिलते हैं और वहाँ बच्चों की टोली मेला घूमना शुरू कर देती है। सबके मुंह खिलौनों को देखकर खुले के खुले रह जाते हैं और आंखों की चमक तो जैसे उन्हें उनसे दूर रख ही नहीं सकती है। हर बच्चा खिलौने की ओर दौड़ दौड़ता चला जाता है। सभी बच्चे तरह तरह की मिठाइयाँ और खिलौने खरीदते हैं, लेकिन हामिद के पास केवल तीन ही पैसे होने के कारण वह सब चीज़ों में कोई ना कोई कमी बतला करके अपने दिल को समझाता है और इस तरह से हर खिलौने को छोड़ करके आगे बढ़ता जा रहा है। बहुत चलने के बाद आखिर में उसे एक बढ़िया चीज़ दिखाई देती है, जिसे देख कर के वह बहुत खुश हो जाता है, जो कि चिमटा होता है। तब वह अपनी दादी अमीना के लिए एक चिमटा खरीद लेता है, जिसे देखकर के बाकी बच्चे हामिद का मजाक बनाते हैं, लेकिन हामिद तो उन्हें करारा जवाब दे करके उन सबका मुंह बंद करा देता है। अब सभी लोग ईदगाह से घर पहुंचते हैं। हामिद के घर पहुंचते ही अमीना उसके हाथ में चिमटा देख करके बहुत डांटती है, लेकिन हामिद के चिमटा लाने का कारण सुनते ही अमीना की आंखें खुशी से भर जाती हैं। वह चिमटा तवे पर रोटी सेकने से दादी की अंगुलियों का जलना बताता है, क्योंकि वह चिमटा दादी के लिए लेकर के आया है और ताकि उसकी उंगलियां ना जलें। हामिद का उसके लिए प्यार और अपनी इच्छाओं का त्याग देखकर दादी बहुत भावुक हो जाती हैं और खुश हो जाती हैं और बच्चों की तरह से रोना शुरू कर देती हैं। हामिद को दुआएं भी देने लगती हैं। यही है यह कहानी ईदगाह। आपको कहानी कैसी लगी ज़रूर बताना।